आज सपने सफ़त लेनी है अम क्या करेंगे जो हमारा इंवायरमेंट उसको साथ सफ़ता रखेंगे पेड लगाएंगे ज्यादा से ज्यादा पेड नहीं काटेंगे पॉल्थिन का यूज नहीं करेंगे ठीके न कर तू तेरा मेरा सबी दोस्तों को नवश्कार पहला सस्रियकाल और किसन आलचाल गर्पनला सब ठीके वाल ना तीना बुड़े बाड़ी तो ना आज है विश्व परियावरण दिवस यानि की पास जून आज ना आज का प्रोग्राम ये है कि हम अपने बच्चों के साथ जो भी स्टूडेंट्स हैं उनके साथ एक जागरुकता रेली यहाँ पर निकालने है विश्व परियावरण दिवस के लिए सबी बच्चे यहां से निकलेंगे काफी जैदा उत्सा है बच्चों के पीच में यहाँ पर परिया रही है कम आओ आओ पे रिबाए हैं इस बच्चों को ना जहां भी कूड़ा दिख रहा है तो बच्चे सारे के सारे जितना भी कूड़ा है सब इसमें खटा कर रहे हैं पेटियों में इसमें परियावरन को सभी ने बचाना है सलाव भैंबाव बच्वेना कर रहा है आधना है सुफ प्रowaneा है के बारे लihat, सबस्थ दंदिए बच्चों को नाँ बच्च्चों को बच्चлагला है तो आजकल का जो मौसम है ना ये गर्म्यू के टाइम का इस्पेशली इसी बार का नहीं हर बार का ये एक समस्या है कि जो हमारे जंगल होते ना उन जंगल में आग लग जाती है तो उस आग के कारण ना हमारे जो पेड़ हैं जो भी फलदार प्रिक्षिया अधर पेड़ कोई रहने का पेड़ हैं वो सारे के सारे जल जाते हैं और चेनल होता है घूकरे लगए पर भी कारण चला को कि और ने वह सारा जान आग से नुठशान होता है तो हम लगा फटा कि कि उसको बुजाने की है ना ताकि बहुत से जो जानवर हैं जो अपनी पीडा को व्यक्त नहीं कर सकते हैं तो उनकी जिंदगी बच सकती है जो सामने आपको दिख रहे हैं यहां तो थोड़े से पेड़ है आगे जंगलू में पूरी की पूरी आग लगी है तो ना हमने जो रोट सो था बच्चों का वो कराया अभी तो पूरा का पूरा हम यहां पे राउंड लिया हमने पूरा घुम के आए तो अब यह जो रास्ता है ना नीचे का हमारे क्या करोगे आप लोग यहां सफाई करना है ठीक है इसको सारे पॉल्थिन कुछ भी ना दिख यहां आप लाई हो ना उसमें लेकर के फिर इसको बार में करेंगे ठीक है आगे वेरी गूड काफी अच्छे बच्चे हैं हमारे अगे को चलो इतने अच्छे बच्चे बिल्कुल काम में लगे हैं एक भी एक भी पॉल्थिन डैपर नी दिखना चाहिए आगे को चलो चलो आगे को बढ़ते रो अगे हैं तो ऐसे जो कारियों होते हैं क्रियेटिव वर्क के होता है और जो ऐसे इन्वारिमेंट को शेयव करने के लिए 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 आता है इस ताइप चीज़ जो प्रोग्राम होते हमारे बच्चों को काफी अच्छा लगता यह उसमें और जिए ज्essाही रहते हैं बच्चे देखो कितना ज्यादा उसा दिख रहा है बच्चों में देखो सारे बच्ची कितने कामदार है यह थी कितने जागरूख भें देखो यह यह असली भारत के रहने वाले बच्चे हैं क्यों सारे देखो बच्चों ने कितना साप कर दिया है हाँ मैं में लोग भी है इसमें है अधिक है अधिक है ना आज ही नहीं क्या गणना है डेली हमने ऐसी ही रखना है इसको ठीक है साप सुत्रा देखो सामने ना पेड़ बौदे होने के कारण कितना अच्छा लग रहा है हर याली है अर जगह तो अगर ऐसी ही जादा से जादा पेड़ पौदे होंगे तो हमारी जो प्रतवी है ना वो बिल्कुल स्वर्ग के सावान लगेगी है ना यह कितना कितने अच्छे सभाई कर र जीवन का बचाना है अल्गा लगाता है जीवन का बचाना है अल्गा पेड़ लगाता है यह इधर इन लोगों ने इतनी बड़ी पेटी बढ़ दिया यहां पे देखो सावास यहां पे इनुने कट्टता रखे है कट्टे को बर रहे हैं पूरा कपूरा बढ़ी है नोगें ने कितना बर है तुम लोगों का बहुत क्ता रहे है नियुपर गरम हो रहा था पसीना आ रहा था इसका का पर शाण तो आप लोगो समझ मारा ना पेड़ की जो पेड़ पॉदे उनकी एहमियत के हमारी लाइफ में अगर पेड़ होंगे तो इतनी अच्छी आवाएगी और पेड़ ने होंगे तो जैसे उपर रोट में गर्मी और थी पसीना आ रहा था ना वैसी होगा है ना तो क्या करना चाह की और पॉल्थीन का यूज कहुं करना क्यों छाटन का की पॉल्थीन के मरते हैं यह और वह सरता गलता नहीं है ज़कते चित हैंट तो काफी लंबे समय तक षान ऑर उस जो हमारी खेत की फर्टेलिटी होती वो क्या रहती है कम रहती है और इससे क्या होता है पॉल्यूशन होता है तो आज से क्या करोगे पेड़ लगाएंगे और पॉल्थिन का यूज नहीं करेंगे वैरी गूड तो ना बच्चों ने अभी यहाँ पूरी की पूरी सफाई की औ और सफाई करने के बाद बच्चे ठक गए हैं और सबी बच्चे यहाँ पर आराम कर रहे हैं तो ना अभी बच्वने यहाँ पर जो सभाई था थोड़ा सा सभाई की और अब सभी सारे बच्चों को अब सारे बच्चों को हमने इखटा कर गे ना लाइन से ले जाएंगे स्कूल की और को तो सारे बच्चे आने लगे लाइन में वो अभी सारे के सारे बच्चे जीते थे ना ये इस्कूल के गेट के अंदर आ चुके हैं और इनको अभी यहां फिल्ड मां में एकटा करेंगे तो ये बताओ आप लोगों को कैसा लग रहा है भी यहां पर ठंडा ठंडा लग रहा है ना अच्छा कोई बता सकता है कि यह जो ठंडा लग रहा है ये जो ठंडी हवा हा रही है ये बगल में तम्हारे पेड है ना ये तो हवा चल लिए ना उससे और अगर ये पेड नहीं होते अभी तो हवा मिलबाथी ना तो समझ भा रहा है पेड़ू की एहमिएत क्या है हमारी लाइफ में अगर पेड होंगे तो हमको ऐसी ही चाया और हवा मिलेगी फ्रूट्स मिलेंगे पानी मिलेगा और पेड़ काड़ दोगे तो क्या होगा फिर यह चीज़ा नहीं मिल पाएंगी गर्मी बढ़ेगी है ना और परिसानी बढ़ेगी है ना क्या करना चाहिए सबी बच्चों को घर में जा करके क्या करोगे आप लोग यहां पर भी पॉसिबल हो सके वहां पर ज्यादे से ज्यादा पेड़ लगाने है ठीक है ना और जो भी पॉलिथीन वगरा यह इस टाइप जो सड़ती गलती नहीं है उनका यूज कम करना है ठीक है तो आज का हमारे प्रोग्राम यहीं पर समाप्त होता है तो वीडियो कैस लगी कमेंट जरूर रहे हैं और मिलते नेक्स ब्लॉग में तब तक के लिए बाबाई